हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे टेस्टी चटपटा मसाला चना। चने को मैंने रात में भिगो दिया था, सुबह पानी से निकाल लिया, साफ धो लिया है। एक रफली चॉप प्याज किया है मैंने। एक कटोरी मैंने दही लिया है, दही में मसाला डालेंगे कुछ। मैंने लिया है आधा छोटा चम्मच भुना ज़ीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच लेंगे काली मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच लेंगे गरम मसाला, एक छोटा चम्मच लेंगे हल्दी पाउडर, दो छोटा चम्मच लेंगे धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच लेंगे लाल मिर्च पाउडर। अच्छे से मिक्स कर लेंगे दही में मसाले को। एक छोटा चम्मच मैंने छोले मसाला लिया था। दही में मसाले को अच्छे से मिला लेंगे। इस तरीके से चना बनाइए, सभी को बहुत पसंद आएगा। एक बार बनाएंगे तो आप रोज़ बना के इस तरीके से चना खाएंगे, बहुत ही टेस्टी बनता है। गैस पे कुकर चढ़ा है, तेल डालेंगे, तेल को अच्छे से गर्म करेंगे। तेल गर्म हो गया है, रफली चॉप मैंने प्याज किया था उसको डालेंगे। प्याज को गोल्डन ब्राउन फ्राई करेंगे। प्याज फ्राई हो गई है, चना डालेंगे। चने को अच्छे से फ्राई करेंगे, तेल में भून लेंगे। चना अच्छे से फ्राई हो गया है। अब जो मैंने मसाला तैयार किया है दही में, वो मसाले को डाल देंगे चने में। अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे, जिससे मसाला अच्छे से भुन जाए चने के साथ। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। चना अच्छे से भुन गया है, अब पानी डालेंगे। इतना पानी डालेंगे चना अच्छे से गल जाए। पानी डाल के कुकर की लीड लगा देंगे। एक प्रेशर आने पर गैस की फ्लेम को लो कर देंगे दस मिनट के लिए। दस मिनट हो गए हैं। ये देखिए चना तैयार है, बहुत ही टेस्टी चटपटा बना है, सभी को बहुत पसंद आएगा। इस तरीके से चना बनाइए। प्याज डालेंगे।
बिल्कुल आसान तरीके से टेस्टी चटपटा चना तैयार है। सभी को बहुत पसंद आएगा। इस तरीके से बनाइए दही में मसाला तैयार करके, बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आपको मसाला चना की रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, कमेंट्स और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। इस तरीके से ट्राई कीजिए।